अगर आप जीवन में यशस्वी होना चाहते हो, अगर आप जीवन में सक्सेस प्राप्त करना चाहते हो, तो मेहनत करनी पड़ती है। दिड़ता से जीना पड़ता है, डिटर्मिनेशन से जीना पड़ता है, धीरज रखना पड़ता है, पेशेंट बंगना पड़ता है। और निराश हो जाते हैं सक्सेस का, यश का सबसे बड़ा शत्रू है निराशा यदि निराश हो जाओगे तो सब कुछ खो बैठोगे जब भी निराश हो जाना तो बस मा जिराफ को याद कर लिना है जब मा जिराफ अपने बच्चे को जन्द देती है तो माता जिराफ बड़ी उंची होती है और बच्चा उचाई से जोर से जमीन पर गिर जाता है और जैसे ये बचारा समझने का प्रहत्म करता है कि मैं कहां गिर गया तब तक वो माँ उस बच्चे के उपर खड़ी रहती है और उसको बच्चोर से लात मारती है उरते हुए बच्चा जाकर कहीं और गिर जाता है और बस अपनी सुदबुद दुबारा इकटा करने का प्रत्न करता है फिर माँ उसके उपर आकर खड़ी रहती है और दुबारा एक बड़ी चोर से लाथ मारती है बच्चा समझ जाता है कि यदि मैं कुछ न करूँ न तो लाथ खाते रहना पड़ेगा अपने बड़े ही कमजोर पैरों पर खड़े रहने का प्रयत्म करता है उजिराफ का बच्चा फिर दुबारा माँ आकर उसको लाथ मारती है बच्चा फिर गिर जाता है और समझ जाता है कि यदि मैं खड़े रहकर भागू नहीं तो बस लाथ खाते रहना पड़ेगा जिराफ का बच्चा तेजी से भागने का प्रयत्म करता है और तभी माँ आकर अपने बच्चे को चूमती है अलिंगन करती है माँ जिराफ भली भाती जानती है उत्यादी जो नावजात प्राणियों का मास बड़ा पसंद करते है और माँ जिराफ तो बच्चे के साथ उस शिशू के साथ हमेशा नहीं रह सकती तब अगर वो बाहर चली जाए तो इस बच्चे की रक्षा कौन करेगा इसलिए सबसे पहले जैसे उसका जन्म होता है उसको लात मारती है ताकि वो उठना सीखे दुबारा लात मारती है ताकि उसे उठने की जो क्रिया है वो याद रहे दुबारा लात मारती है ताकि केवल उठे नहीं दौड़ना प्रारंब करे जीवन में कई बार चुनोतिया आएंगी चैलेंजस आएंगी और हम गिरेंगे हम फेल होंगे लेकिन मा जिराब और उसके बच्चे को याद कर लिए चाहिए जब भी चुनोतिया आएं जब भी चैलेंजस आएं जितनी बार भी आप गिरो उठना सीखो उस बच्चे से उठना सीखो उठके खड़े रहना सीखो खड़े रहके भागना सीखो अगर उठोगे खड़े रहोगे भागना सीखोगे तब यश सक्सेस के उँचे से उँचे शिखर पर पहांचना सीखोगे